नमस्कार दोस्तों, India की बात में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ जिन तीन मुद्दों पर हम चर्चा करने जा रहे हैं वे सबसे अहम इसलिए हैं क्योंकि दरअसल वह भारतीय राजनीति और भारतीय अर्थव्यवस्था का हाल बयां करने के लिए काफी हैं। सबसे पहला मुद्दा है जिसने सबका ध्यान आकर्षित कर रखा है, वह आता है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश में जो संघर्ष चल रहा है, जिस तरह का घमासान है, उसमें क्या पक रहा है उत्तर प्रदेश में और क्यों पक रहा है, इस पर हम चर्चा करेंगे। क्योंकि मोदी और योगी की लड़ाई के बीच इस समय राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी बैटिंग करता दिखाई दे रहा है। और दूसरा मुद्दा है किस तरह से अमेरिकी राष्ट्रपति का जो चुनाव हो रहा है उसमें जो उम्मीदवार हैं पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, उन पर होता है जानलेवा हमला, लेकिन भारतीय राजनीति उस पर बैटिंग बॉलिंग करने लग जाती है और निशाने पर आते हैं राहुल गांधी। क्या वजह है, किस तरह से भारतीय जनता पार्टी ट्रंप पर हमले को जोड़ती है राहुल गांधी से और बैटिंग करती है मोदी जी के लिए, यह क्या कहानी है? इतना डरती है अभी भी राहुल गांधी से BJP. और तीसरा मुद्दा है भारतीय रेलवे का हाल। एक महीने के भीतर दो दो रेल हादसे, और देखिए पूरी तरह से सिस्टम चुप है। अभी जो चंडीगढ़ डिब्रू एक्सप्रेस डीरेल हुई, उस पर तो रेल मंत्री ने जरूरी भी नहीं समझा कि वो सार्वजनिक तौर पर कोई संदेश दें। एक्स प्लेटफॉर्म पर वह भी चुप रहे और प्रधानमंत्री वह भी चुप रहे। आखिर क्यों रेल यात्रियों की जिंदगी से इतने बड़े पैमाने पर खिलवाड़ हो रहा है? और इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुकुल सरल और अदिति। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले जो मुद्दा है वह मुद्दा देश की राजनीति को दरअसल निर्धारित करने का है। उत्तर प्रदेश, उत्तम प्रदेश, बुलडोजर राज, 80 सीटें जहां मोदी जी और योगी जी का दावा था कि हम जीतने जा रहे हैं, लेकिन ग्राफ गिर गया और ग्राफ गिरने के बाद जो कोहराम मचा है उसकी कहानी बहुत दिलचस्प है कि आखिर पक रहा है तो क्या पक रहा है और किसके लिए राजनीति में इतनी खलबली मची हुई है, इस पर क्या है पंच, बताएंगे मुकुल।
आ, भाषा मेरा साफ मानना है कि जनता ने जो सबक दिया है ये हलचल उसी वजह से है। सत्ता का संघर्ष है, जमीन खिसक रही है BJP की और योगी वर्सेस मोदी और शाह चल रहा है। लेकिन योगी को हटाना तब तक मुमकिन नहीं जब तक RSS ना चाहे, और मुझे लगता है कि उपचुनाव के नतीजे बहुत कुछ तय करेंगे।
अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
मेरा पंच ये है भाषा कि लोकसभा चुनाव में धक्का खाने के बाद BJP से योगी को ना निगलते बन रहा है ना उगलते बन रहा है। ठीकरा उनके सर पर फोड़े ये भी समझ नहीं आ रहा है। और आने वाले उपचुनावों में क्या होगा, क्योंकि संविधान एक बड़ा मुद्दा बन गया था, तो BJP मुझे फंसी लग, नजर आ रही है। आपका पंच भाषा?
मुझे तो साफ दिखाई दे रहा है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में जो खलबली है उसका सीधा कनेक्ट केंद्र की राजनीति से है। योगी निशाने पर हैं, योगी को निशाने पर कौन रखना चाहता है उसका लिंक मोदी जी से क्या है, और दूसरा सिरा जुड़ता है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से, क्योंकि 2024 के चुनाव परिणाम के बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने बड़े पैमाने पर अपना पॉलिटिकल कद बढ़ाने के लिए बैटिंग शुरू कर दी है और उसका बैटल ग्राउंड उत्तर प्रदेश मुझे दिखाई दे रहा है। मुकुल, जो चीज हमें दिखाई दे रही है उत्तर प्रदेश में, जिस तरह से टीम थर्टी बनाई योगी जी ने और दोनों डिप्टी सीएम को बाहर कर दिया उन्होंने और एक संदेश दे दिया कि भाई अब ये जो दस सीटें हैं ये मैं जीत कर लाऊँगा और फिर मुझसे डील करना, ये तो बड़ा अजीबो गरीब नजारा है।
हाँ तो यही है, पर तो इसलिए उपचुनाव बहुत कुछ डिसाइड करेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी, क्योंकि BJP पे पाँच सीटें थी इनमें दस में से, अगर पाँच में से वो पाँच या छह भी ले आते हैं तो ये भी योगी जी की ही जीत होगी। योगी दरअसल वही वाला मसला हो रहा है जो आपने भी कहा कि योगी तो एक बहाना है, दरअसल वो UP की राजनीति में मोदी और शाह अपना वर्चस्व चाहते हैं और ना चाहते हुए भी, मतलब चाहते हुए भी वो उसे कायम नहीं कर पा रहे। पूरी गुजरात लॉबी UP में कब्जा चाहती है, पर वो योगी होने, मतलब योगी और वो दो ध्रुव हो गए हैं और उसमें RSS एक बीच में है। RSS शायद आगे के लिए योगी को देखता है, इसी वजह से वो उसका भी अंदर खाने सपोर्ट करता दिखाई दे रहा है। यही वजह है कि वो उसे हटा नहीं पा रहे, वरना तो खट्टर जी की तरह या शिवराज जी की तरह उन्हें भी हटा दिया जाता। तो ये एक बड़ा मामला है।
लेकिन अदिति, अदिति योगी खट्टर तो है नहीं और शिवराज भी नहीं है। और यहाँ पे जो दूसरा समीकरण दिखाई दे रहा है कि जो एनडीए पार्टनर्स हैं, जैसे अनुप्रिया पटेल दो दो लेटर्स लिखती हैं योगी जी को, और योगी जी का जो मैनेजमेंट उन्हें जवाब देता है वो बहुत ही कड़े शब्दों में जवाब देता है, उसमें कहीं से भी सौम्यता नहीं है। वो बता देता है कि आप पूरा झूठ बोल रही हैं, आपके पास तथ्य सही नहीं है। बाकी पार्टनर्स भी बोल रहे हैं कि आपके बुलडोजर की वजह से हम हार गए। तो सिर्फ BJP ही नहीं, ये जो बाकी एनडीए के पार्टनर्स हैं वे भी योगी से बहुत खुश तो नजर नहीं आ रहे।
नहीं, वो बिल्कुल आपकी बात सही है, लेकिन I think वो ये भी जानते हैं अंदर ही अंदर कि सारा जो है ना वो दारोमदार हार का योगी के ऊपर नहीं डाल सकते हैं। क्यों? आपका मैनिफेस्टो मोदी की गारंटी बोल रहा था, अब आप हार गए हैं तो आप मोदी के ऊपर सारा डाल देंगे, योगी के ऊपर सारा डाल देंगे, तो ये तो चलेगा नहीं। ये तो उनके अंदर ही अंदर मुझे लग रहा है कि काफी जद्दोजहद इस तरफ चल रही है। और जहां तक खट्टर और शिवराज चौहान, वो एक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के एक डिसिप्लिन के अंदर आते हैं। योगी जो है वो अपना गोरखपुर मठ के हैं, वो अपना एक इंडिपेंडेंट उसमें चलते हैं। और वो इस बार मुझे लग रहा है कि उन्होंने भी ये बीड़ा उठा लिया है कि इस बार मैं फाइट टू फिनिश करूंगा।
फाइट टू फिनिश करूंगा, फाइट टू फिनिश करूंगा।
जी।
एक बात जो आ, मुकुल मुझे थोड़ा परेशान करती है इस पूरी डिबेट में कि इसमें जनता गायब हो जाती है। इसमें ऐसा लगता है कि कुछ साजिश की वजह से, इंटरनल फाइट की वजह से BJP उत्तर प्रदेश में हारी, जबकि तथ्य हैं ये, और हमने भी जो जमीन पर देखा कि लोग नाराज थे, कॉन्स्टिट्यूशन एक मुद्दा था और सीधे उन्होंने कहा रामलला ने कि नॉट इन माई नेम, कि भाई अब हो गया बहुत, अब हमारे नाम पे मत करो। और यहाँ तक कि बनारस में मोदी जी इतिहास में सबसे कम मार्जिन से जीतने वाले प्रधानमंत्री बने। तो ये सारे फैक्टर्स इस डिबेट में गायब हो जाते हैं। लगता है कि बस इंटरनल फाइट थी जिसकी वजह से सारा।
नहीं, इंटरनल फाइट भी इसी वजह से है कि UP में बड़ी हार हुई। 80 में से जो बासठ सीटें उनके पास थी वो 33 पे आ गई, समाजवादी पार्टी से नीचे आ गई और एक जो बड़ा जो बहुमत का आंकड़ा छूने से रह गई BJP. अब वही वाली बात है कि ये मोदी की गलती है, ये योगी की गलती है। अगर UP का हम देखें तो ये मिक्स है, मतलब दोनों की नीतियों का, चाहे वो बुलडोजर का मामला है, चाहे वो मोदी गारंटी है जिसमें महंगाई और बेरोजगारी बढ़ी, जनविरोधी नीतियां, ये सब मिलकर आया है। तो हम ना तो योगी को बरी कर सकते हैं ना मोदी को बरी कर सकते हैं।
ना बिल्कुल।
लेकिन अब यह है कि हम किसी तरह UP को अपने कब्जे में लें, वो सेंटर और UP की लड़ाई है। अब उसमें वही RSS का मसला है कि RSS अब आगे मोदी जी में भविष्य शायद ना देख रहा है, वो योगी में भविष्य देख रहा है। तो यही वजह है, वो पहली बार भी उसी की वजह से बने थे, वरना कोई वजह नहीं थी, उनका चेहरा नहीं था जब वो मुख्यमंत्री बने थे 2017 में पहली बार। तो उन्हें इसीलिए आगे लाया गया, उन्हें आगे किया गया। लेकिन अब ये बड़ा उनके लिए, सबके लिए असमंजस है। जैसे अयोध्या की बात की, अयोध्या हुई मोदी जी का, स्मृति ईरानी की हार हुई, वो समझा गया कि योगी जी की उसकी वजह से हार हुई, उन्होंने सेव नहीं किया।
लेकिन एक बात अदिति जो बहुत साफ है, जिन लोगों ने चुनाव को ध्यान से देखा है और जो अभी तक दो तीन बैठकें हुई हैं आला कमानों की यहाँ पर, जिसमें नड्डा भी शामिल है, बाकी सारे लोग शामिल हैं, एक बात खुलकर आई कि भाई लोकसभा चुनाव में सारी कमान केंद्र के पास थी। योगी जिन कैंडिडेट्स को नहीं चाहते थे उनको भी आ, आ, लड़ाया गया, उसमें से कुछ जीते कुछ हारे। ये जो टसल है, इस टसल को भी अगर हम एक साइड में रख दें कि एक टसल तो थी ही। दूसरी जो अहम मुद्दा है कि जो हिंदुत्व की ब्रांडिंग का गढ़ उत्तर प्रदेश की राजनीति रही है, अयोध्या, राम मंदिर, और इसी हार ने मोदी जी को राम से शिफ्ट करके जय जगन्नाथ बोलने पे मजबूर कर दिया। तब उसके बाद से मुझे अभी तक याद नहीं आता है कि उन्होंने जय श्री राम का नारा लगाया कि नहीं आ, मोदी जी ने, है ना, नहीं सुनाई दिया।
नहीं सुनाई दिया।
ये जो बड़ी पॉलिटिकल तस्वीर उत्तर प्रदेश खींच रहा है, क्योंकि अगर इस टसल में योगी सक्सेसफुल हो जाते हैं, इसका मतलब है कि वो स्टैब्लिश कर लेंगे कि वो मोदी को कड़ी चुनौती देंगे।
हाँ बिल्कुल, वो तो एक थ्रेट है ही मोदी का कि, और अब मुझे इस बात पे पूरी वो नहीं है, मैं मुकुल जी से सहमत नहीं हूँ कि रा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी योगी को बढ़ावा दे रहे हैं। मुझे लगता है वो मोदी को थोड़ा सा साइज कट करने के लिए जो उन्होंने कल ये सब बोला है कि डिवाइन वो है और ये सब है, सुपरमैन है और ये सब है।
सुपरमैन हाँ।
लेकिन ये जो है हिंदुत्व का तो इनका एजेंडा चलता ही रहेगा और जैसे आपने बोला जनता का जनता के मुद्दों से तो इनको इनको सामना करना ही पड़ा पड़ेगा। वो तो आपने इंडिया ब्लॉक की परफॉर्मेंस से देख लिया और बगल में बद्रीनाथ में हार से देख लिया, वो
जी। जी।
मैं वही एक चीज मैं यही जोड़ना चाह रहा था कि इस संदेश को मोदी जी को और शाह को बहुत गंभीरता से समझना चाहिए।
एक दूसरा झटका लगा उनको।
केवल UP का मसला नहीं है, जहां जहां अभी उपचुनाव का जो हुआ है, उपचुनाव तेरह सीटों पर हुए, जहां दस पे India जीती है, दो पर BJP जीती है, बद्रीनाथ चला गया।
दस में India आई,
बद्रीनाथ में नेता उन्होंने छीन लिया था, चुरा लिया था एक तरह से कांग्रेस से, उसी को उन्होंने BJP से लड़ाया। नेता बदल गया लेकिन जनता नहीं बदली।
लेकिन एक चीज मुकुल मुझे लगता है कि जिसका जिक्र अदिति ने किया उसी से हम ये क्लोज भी करते हैं।
तो
मोहन भागवत का रांची में जो इतना लंबा चिंतन शिविर उनका चला जिसमें मंथन हुआ, उस मंथन का जो विष निकला वह विष तो मोदी जी के लिए निकला है। जिस तरह से उन्होंने सुपरमैन, जिस तरह से देव, फिर देवता, फिर विश्व रूप, ये सारे टर्म्स यूज किए हैं और सब लोग जानते हैं कि वहां पर वो एक क्लियर मैसेज देना चाह रहे हैं कि अब बहुत हो गया, थोड़ा रुकना भी चाहिए, विकास विकास की चाह होती है। तो मुझे लगता है एक मैसेज तो उन्होंने दे दिया है। अब इसके साथ हम चलते हैं अपने अगले मुद्दे पर, वह भी बहुत अहम है। जैसा हम सब ने देखा कि अमेरिका में हो रहे हैं राष्ट्रपति के चुनाव, उस पद के लिए चुनाव चल रहा है। चुनाव प्रचार के दौरान डोनाल्ड ट्रंप पर होता है जानलेवा हमला, बाल बाल बचते हैं और उसका जो असर भारतीय राजनीति पे पड़ता है वो अप्रत्याशित है। हम सब जानते हैं कि मोदी खेमा पहले से डोनाल्ड ट्रंप के लिए बैटिंग करता रहा है, उनके पक्ष में खड़ा रहा है, लेकिन इस बार डोनाल्ड ट्रंप पर जानलेवा हमले का इस्तेमाल जिस तरह से राहुल गांधी को घेरने के लिए, उनको निशाने पे लेने के लिए किया गया, वह मुझे लगता है कल्पना से भी परे था। इस पर क्या है पंच, अदिति बताइए।
भाषा, मेरा पंच इस पर यह है कि भाषा की मर्यादा बिल्कुल होनी चाहिए राजनीति में, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन राहुल पे वार कौन कर रहा है, कौन नसीहत दे रहा है? वो लोग जो संसद में मुसलमानों के खिलाफ अभद्र भाषा बोलते हैं, वह लोग जो मुजरा जैसी भाषा बोलते हैं, खुद प्रधानमंत्री। तो ये बहुत ही मेरे, मेरे हिसाब से ट्रंप के साथ तुलना करना एक अति हो गई है।
मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
मेरा मानना यह है कि ये तुलना ही बहुत ही नॉनसेंस है, बेतुकी है। भारत में जो नहीं हुआ उसकी तुलना जो अमेरिका में हो रहा है उससे की जा रही है, जबकि भारत में जो हो रहा है उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? चाहे वो विभाजनकारी नीतियां हों, चाहे वो भेदभाव हो, चाहे वो फर्जी एनकाउंटर हो, मॉब लिंचिंग हो, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? इसके लिए कौन उकसा रहा है? वो जिम्मेदारी बताने की बजाय वो एक जो कुछ नहीं हुआ भारत में उसके लिए राहुल को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
मेरा साफ मानना है कि यह भारतीय जनता पार्टी के मानसिक दिवालियापन की निशानी है, क्योंकि रविशंकर प्रसाद इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। BJP IT cell Amit Malviya इस पे बाकायदा लगातार एक कैंपेन मोड में चलता है पूरा का पूरा प्रचार तंत्र भारतीय जनता पार्टी का। मानो राहुल गांधी सीधे निशाना तान रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर। इससे यह बात भी साबित होती है कि राहुल गांधी, उनका कद, उनकी पॉपुलैरिटी बहुत परेशान करी और ये लोग कभी भी मौका नहीं चूकना चाहते हैं, लेकिन इस बार बिल्कुल ही अलग पिच पर खेल गई है भारतीय जनता पार्टी। मुकुल, जो दिखाई दे रहा है इस पूरे मसले पे, जिस तरह से हमने देखा, भारतीय राजनीति में अमेरिका एक अहम भूमिका अदा करता है। मीडिया तो उसको ऐसे कवर कर रहा है जैसे हमारे बगल में बांग्लादेश जल रहा है, लेकिन उस पर खबर नहीं है। अमेरिका चुनाव की पल पल की खबरें आ रही हैं उस पर। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप पर हमला और यहां पर राहुल गांधी पर आपने हमला कर दिया, मानो कि दोनों में आप दोनों लोगों को आप इक्वेट कर रहे हैं।
पहले तो उन्होंने इस मार्फत ये किया कि ट्रंप और मोदी जी लगभग एक हैं।
हाँ।
उन्होंने वो कहते भी हैं मेरे दोस्त, वो उससे पहले वो उनकी शब्दावली उनके हाँ उनके दोस्त हैं।
हाँ। एकदम ट्वीट कर दिया उन्होंने।
पर ये हमला वहाँ की जो राजनीति है, जो वहाँ की स्थानीय परिस्थितियाँ हैं, उसकी बजाय, उस पर गौर करने की बजाय ट्रंप कौन है जो नस्लीय भेदभाव को बढ़ाते हैं, जो विभाजनकारी नीतियों को बढ़ाते हैं, जो गन कल्चर का को प्रमोट करते हैं, जिनकी हार पर वहाँ कैपिटल हिल पर हमला होता है उनके समर्थकों द्वारा, यानी वो उकसावे के लिए वो खुद जिम्मेदार हैं तमाम चीज़ों के लिए। उस राजनीति का हमारी भारत की राजनीति से अगर यहाँ तुलना की जाए तो हम तो फिर दूसरी तरफ पूछेंगे ना सवाल कि हम मुसलमानों पर जो हमले हो रहे हैं, जिन्हें आप घुसपैठिया कहते हैं, जिन्हें आप कपड़ों से पहचानते हैं, जो मॉब लिंचिंग हो रही है, जो ये सब हो रहा है कि आप दुकानों पर भी नाम लिखें, इन सबसे आप क्या संदेश दे रहे हैं? आप संदेश दे रहे हैं कि ये लोग बाहर के इन्हें मारिए, इन पर हमला कीजिए। तो अगर कोई बात हो सकती थी तो इस संदर्भ में हो सकती थी, लेकिन राहुल पर निशाना ये तो बहुत बेतुका है। उन्होंने संविधान की बात की थी, लोकतंत्र की बात की थी, और वाकई में अगर संविधान खतरे में आता है तो देश को जागना चाहिए, उठना चाहिए, इसमें कुछ भी गलत नहीं था।
अदिति, जो चीज दिखाई दे रही है कि हम सब मान रहे हैं कि किसी ने एक शब्द भी नहीं कहा कि डोनाल्ड ट्रंप पर जो हमला हुआ है इसे लेकर कोई एक आवाज ऐसी नहीं है जो उसके विरोध में ना खड़ी हो। सबने कहा कि यह गलत हुआ है। लेकिन देखिए, जो कहते हैं ना मोदी जी का स्लोगन है आपदा में अवसर, तो एक आपदा वहां आई, उसमें अवसर ढूंढा। मुझे ये नहीं समझ आ रहा है कि फाइनली इस तरह से चाहे रविशंकर प्रसाद हो, BJP IT cell हो, और उसके बाद तमाम जो गोदी मीडिया है, कॉरपोरेट मीडिया, वो लगातार डिबेट चलाता है राहुल गांधी की पुरानी पुरानी स्पीचेस के कुछ अंश निकाल के, जैसे लगता है कि बिल्कुल समानता वहाँ के हमलावर और यहाँ के राहुल गांधी में है।
हाँ भाषा इससे मैं आपसे मा, बिल्कुल मानने आ, मानती हूँ इस चीज़ को कि हास्यास्पद है एक तो तुलना बिल्कुल ही। पहली बात तो राहुल गांधी यहाँ विपक्ष के आज सबसे बड़ा चेहरा है, वहाँ हमला करने वाला खुद ही एक रजिस्टर्ड रिपब्लिकन था, ठीक है? तो क्या तुलना है, क्यों कर रहे हैं? मुझे मैं आपसे टोटली सहमत हूँ कि उन वो कहीं राहुल गांधी की जो आलोचना जो राहुल गांधी कर रहे हैं उससे डर रहे हैं और इनके पास और कुछ करने को है नहीं, इसीलिए इतना एक हास्यास्पद तुलना कर रहे हैं।
जी, अब हम चलते हैं अपने तीसरे मुद्दे पर। तीसरा मुद्दा हम सबके जीवन से जुड़ा हुआ है, जिसे मोदी जी बार बार कहते हैं 140 करोड़ का जो परिवार है उनका, उनकी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है। जो यहाँ की लाइफ लाइन है वो इंडियन रेलवेज है, भारतीय रेलवे है। और भारतीय रेलवे का जो हाल है उसका अंदाजा इस बात से होता है कि एक महीने के भीतर दो दो रेल हादसे होते हैं। एक महीने के भीतर, ठीक एक महीने पहले कंचनजंगा एक्सप्रेस पश्चिम बंगाल में भिड़ती है और यहाँ पर अभी गोंडा में डिब्रूगढ़ चंडीगढ़ एक्सप्रेस डीरेल होती है। दस के करीब डब्बे पटरी से उतर जाते हैं। और देखिए जो खामोशी है वह तो अप्रत्याशित है। रेल मंत्री को पूरे दिन चिंता नहीं आती है, अभी तक उन्होंने एक्स प्लेटफॉर्म पर इस पर कुछ भी बयान नहीं किया है। और ऐसा लग रहा है कि कंचनजंगा एक्सप्रेस के बाद जो साफ आया था कि मामला पूरे के पूरे सिग्नल और सिस्टम के बैठने का है। यहाँ पर बड़े पैमाने पे जो बेरोजगारी है, जो नौकरियाँ नहीं भरी गई हैं, पद रिक्त हैं, सेफ्टी के पद रिक्त हैं, उनसे जुड़ा हुआ मामला है। इस पर क्या है पंच, बताएँगी अदिति।
भाषा, इस पर मेरा पंच ये है कि ये बहुत ही दुखद है कि कितने और लोगों को मरना पड़ेगा जिससे सरकार जो है रेल को थोड़ा सा और सीरियसली उसकी तरफ़ ध्यान दे। एक मंत्री के ऊपर आपने तीन तीन मंत्रालय डाल रखे हैं, वो मंत्री भी क्या ध्यान दे पा रहे हैं? रेल बजट आ रहा है, रिक्त स्थान भरे जाएँगे कि नहीं, कवच पे कितना निवेश होता, इसके ऊपर सवाल बहुत गहरे उठते हैं।
क्या है इस पे आपका पंच मुकुल?
आ, मेरा मानना यह है कि रेल डिरेल नहीं हुई है, बल्कि हमारी सरकार, हमारी व्यवस्था ही पूरी डिरेल हो गई है। रेल को कितना कैजुअल ढंग से लिया जा रहा है, ये बहुत ही चिंता की बात है। और मैं तो फिर ये अपील करूँगा कि रेल बजट अलग से पेश होना चाहिए जिससे रेल की व्यवस्था पर कुछ बात हो सके। भाषा, इस पर क्या आप सोचती हैं, क्या है आपका पंच?
मेरा साफ मानना है कि यह दुर्घटना बता रही है कि भारतीय रेलवे को राम भरोसे छोड़ दिया गया है और यह मान लिया गया है कि जो भी जिंदा है, रेल में सफर कर रहा है, वो राम भरोसे है। और यह जो तंत्र है बिना जवाबदेही के, पिछली बार साजिश रची गई थी कि लोको पायलट के जिम्मे डाल दिया जाए सारी दुर्घटना, और इस बार तो ट्रेन डीरेल हुई है, अभी तक उनको मिल नहीं पा रहा, इसलिए रेल मंत्री पब्लिक में आ ही नहीं रहे हैं, शर्मनाक है। और डी फैक्टो रेल मंत्री यानी प्रधानमंत्री जी वह भी चुपचाप बैठे हुए हैं।
मुकुल, जो चीज दिखाई दे रही है कि रेल को तो जिस तरह से छोड़ दिया गया है, बार-बार जब भी दुर्घटना होती है तब कहा जाता है कि इतने पद खाली हैं, विपक्ष बोलता है, मीडिया का एक हिस्सा बताने की कोशिश करता है सोई हुई सरकार को कि अरे 2 लाख से ऊपर सेफ्टी के पद खाली हैं, लोको पायलट्स खाली हैं, आपने जमाने से पटरी का मॉडर्नाइजेशन नहीं किया है, वंदे भारत चलाने की आप बात करते हैं, लेकिन इस क्रम में कोई भी डेवलपमेंट होता जमीन पर दिखाई नहीं देता है।
बात खाली है।
नहीं, मैं ये कहूँ, जैसे मैंने कहा कि रेल ही डिरेल नहीं हुई है, वो क्यों मैं कह रहा हूँ? आप सड़क पे चलिए, सड़क धंस रही है, आप पुल पर जाइए, पुल टूट रहे हैं, आप पहाड़ पर जाइए, पहाड़ गिर रहे हैं। यानी हम कैसे कहें किसी से अपने से कि तुम्हारी यात्रा सुखद हो?
हम्म।
ये हाल हो गया है, हर जगह दुर्घटनाएं हैं, बच्चे पढ़ना चाहते हैं और पेपर लीक हो रहे हैं, यानी कि पूरी पूरी व्यवस्था और उस पर कोई ध्यान ना देकर इधर उधर के मुद्दे, कहीं कुछ, कहीं कोई कांवड़ यात्रा के लिए फूल बरसा दिए जाएंगे, उससे काम नहीं होगा। आपको कुछ जमीन पर रेल जो है बिल्कुल ही लापरवाह, उसे लावारिस छोड़ दिया गया है, या कुछ रेल उन्हें आगे बढ़ावा दिया जा रहा है जिससे कुछ प्राइवेटाइजेशन हो सके, कुछ उनके मोदी जी का नाम हो सके, वंदे भारत जैसी ट्रेन। लेकिन और ट्रेनों के लिए जब पटरी आप नहीं सुधार रहे हैं, आप कर्मचारी नहीं भर्ती कर रहे हैं, तो ऐसे ही हाल होगा।
अदिति, एक बात जो दिखाई दे रही है कि रेल का जो बंटाधार है वह बहुत ऑर्गेनाइज्ड ढंग से किया जा रहा है। इसका जिक्र मैं एक आंकड़े से करूंगी। कोरोना के समय 2000 के करीब गाड़ियां वापस पीछे खींची गई थी, ट्रैक से हटा दी गई थी, कह के कि कोरोना है। आज की तारीख में भी वे ट्रेनें ट्रैक पर नहीं लौटी हैं और लगातार प्रचार प्राइवेट ट्रेनों का, वंदे भारत ट्रेनों का हो रहा है। खर्च ऐसा नहीं है कि नहीं हो रहा है, खर्च हो रहे हैं। आप देखिए सारे स्टेशन मॉडर्नाइज हो रहे हैं, विश्व वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशंस बन रहे हैं, तो पैसा तो खर्च हो रहा है और पैसा तो आ रहा है। लेकिन जो बुनियादी चीज है हमारी आपकी सेफ्टी, क्योंकि बहुत लोग, करोड़ों लोग चलते हैं एक साल में, अगर आप उठा के देखिए तो तकरीबन 10 करोड़ यात्री सफर करते हैं, उनकी जिंदगी से कोई मतलब नहीं रह गया।
बिल्कुल, और मैं इस बात में मुकुल जी से बिल्कुल सहमत हूँ कि जब तक रेल का बजट अलग नहीं होगा तब तक ये करना मुमकिन नहीं होगा। लेकिन मुझे लगता है कि जो विशेषज्ञ कुछ लोग जो जैसा आप भी कह रहे हैं, ज़रूर ये एक प्राइवेटाइजेशन करने का एक कुछ वो है जिसमें रेलवे की ये हाल बना के रखा हुआ है इन्होंने कि मुखौटा जो है उसमें मॉडर्नाइज आप कर रहे हैं, सेल्फी पॉइंट लगा रहे हैं, लेकिन आप तस्वीरें देखती होंगी कि रिजर्व्ड बोगी में भी किस तरह से लोग जा रहे हैं। सफ़र की सेफ्टी तो छोड़िए, सफ़र मतलब सफ़र करने में आराम, रिजर्व क्यों कर रहे हैं आप, रिजर्वेशन का पैसा क्यों ले रहे हैं आप?
जी।
जब जब मेरी सीट ही मुझे रिजर्व मिलनी जो है आश्वस्त नहीं कर है, तो ये सब चीजें हैं और निवेश करना बहुत जरूरी है सिग्नलिंग सिस्टम पे और वैकेंसीज फिल करने पे, और इस पे आने वाला बजट में बहुत सारा मुझे लगता है विपक्ष को सवाल खड़े करने चाहिए।
चलिए हम देखते हैं कि कितना रेलवे एक मुद्दा बनेगा। रेल के साथ पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो बैठ रहा है, जिसमें भीषण करप्शन है, पुल अपने आप नहीं गिर रहे, गिराए जा रहे हैं। ये जो पूरा का पूरा करप्शन फैला हुआ है रेल से लेकर पुल से लेकर एजुकेशन सिस्टम में, इस पर संसद में कितना विपक्ष घेरता है और कितना सरकार जवाब देती है, देखेंगे हम जरूर। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों लोगों का जुड़ने के लिए। नमस्कार।